Hey welcome back to channel. कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब सेफ हो गए। भाई कैसे हो आप लोग? I know कि काफ़ी लोगों को यहाँ पे इंतजार था और फाइनली यहाँ पे आ चुका है upper limb के लेक्चर्स स्टार्ट हो चुके हैं अपलोड होना है। आज हम जो पढ़ने वाले हैं, सबसे फर्स्ट लेक्चर पढ़ने वाले जो हम पढ़ने वाले हैं ब्रेस्ट। तो जब हम अपना upper limb स्टार्ट करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो स्टार्ट में आता है वो आता है ब्रेस्ट, ठीक है। बाकी जो वाइवा के आप टॉपिक्स है स्टार्टिंग में डेफिनेटली आपके डायसेक्शन हॉल में आप पढ़ रहे होगे, बोन्स वगैरह वो आगे आने वाली एक प्रैक्टिकल सेशन में डेफिनेटली ले रहे होंगे। बट यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो थियोरेटिकल क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन आता है वो आता है ब्रेस्ट का। तो आज हम वही पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में और इसी टॉपिक से हम अपना upper limb स्टार्ट कर रहे हैं। आपको पहली एक चीज अनाउंस कर दूंगा इस कि हमारा यहाँ पे MBBS World का एक सेपरेट वेबसाइट एंड यहाँ पे मोबाइल ऐप आपका लॉन्च होने वाला है कुछ दिनों के अंदर। चार से पांच दिनों को आप मुझे टाइम दो, वहीं पे आपको इनके नोट्स भी आपके अवेलेबल हो जाएंगे, जनरल एनाटॉमी के भी इस पे अवेलेबल हो जाएंगे और अब से upper limb के भी प्रोफेशनल हाई क्वालिटी नोट्स आपको अपलोड डेफिनेटली देखने को मिल रहे होंगे हमारे MBBS World के Official Website and mobile app पे। अगर कुछ लोग यहाँ पे पांच छह दिन या एक हफ्ते बाद देख रहे हैं इस वीडियो को तो आपको डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना, अब तक वहां पे लिंक अपडेट हो गया होगा। फटाफट आप डाउनलोड कर लो MBBS World का ऐप। और इस बार तो बहुत अच्छी चीज है ये जो ऐप है Play Store for Android as well as iOS, यहाँ पे App Store पे भी अवेलेबल हो जाएगा। तो थोड़ा आपको बस थोड़ा वेट करना पड़ेगा। आ, क्या पता अब तक आप अगर बाद में वीडियो देख रहे हो अब तक आ गया हो, ये लॉन्च हो चुका हो। मैं उसके लिए एक, एक सेपरेट लाइव स्ट्रीम करूंगा डेफिनेटली, तो आपको अपडेट हो जाएगा। बट जो अभी बाद में देख रहे हैं उनका आप डिस्क्रिप्शन में चेकआउट कर लो, वहीं पे आपको यहाँ पे इसके नोट्स मिल जाएंगे, पूरा प्रोसेस लिखा हुआ है कैसे आप नोट्स को एक्सेस कर सकते हो। हमारे ऑफिशियल टेलीग्राम को जाकर फटाफट जाकर सब्सक्राइब कर दे, मेरे इंस्टाग्राम को फॉलो कर लिंक डिस्क्रिप्शन में। विदाउट एनी फर्दर इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले भाई हम पढ़ने वाले हैं भाई breast, very very important topic है और बहुत प्यार से मैंने आपके लिए नोट्स बनाए, जिसमें जो डायग्राम्स मैंने इस नोट्स में इंक्लूड करे गए हैं वो कौन से डायग्राम्स हैं जो मैंने खुद आपको अपने अपने लॉन्ग क्वेश्चन अगर आपका आता है तो आपको अपने वो एग्जाम में आपको बना के आने, और मैंने खुद अपने हाथों से ये डायग्राम्स आपके लिए इसमें बनाए गए हैं बहुत ही प्यार से डिजिटली। तो डेफिनेटली आपको पसंद ये नोट्स जरूर आएंगे। तो हमारी मेहनत को एक बार लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। ब्रेस्ट, सबसे पहले भाई ब्रेस्ट क्या होता है, मॉडिफाइड स्वेट ग्लैंड है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर माना जाता है पेक्टोरल रीजन का। पेक्टोरल रीजन आपका यहाँ पे बेसिकली स्टार्ट हो रहा है, upper limb आपका स्टार्ट हो चुका है। तो मॉडिफाइड स्वेट ग्लैंड है ब्रेस्ट और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है। भाई सबको पता है कि वेल डेवलप्ड होता है फीमेल्स में, और फीमेल्स में कब ये वेल डेवलप्ड हो जाता है, after puberty, after attaining puberty ये वेल डेवलप्ड आपको देखने को मिलेगा इन आप फीमेल्स। और अगर मेल्स की बात करूं तो ब्रेस्ट वहां पे रूडिमेंट्री होता है, तो उस केस में जो मेल्स के अंदर ब्रेस्ट आपका रूडिमेंट्री होता है, तो ये एक आपको एक्स्ट्रा पॉइंट आपको पता है। और बाकी अगर आप डेफिनेटली मैं आपको ये आपको रेफर करूंगा कि इस upper limb के लिए भी आप बीडीसी रेफर करो, तो आप बीडीसी साथ में आप खोल के बैठ सकते हो, या फिर आप बट ये जो नोट्स हैं आपको इनमें सब डेफिनेटली आपको सारी चीज देखने को मिलेंगी, तो इन नोट्स के बाहर तो कुछ आना ही नहीं है। आप एक फॉर रेफरेंस बीडीसी आप पढ़ सकते हो। बाकी स्पेशली आपको ब्रेस्ट के बारे में और क्या क्या पता है, पहले तो एक इंपॉर्टेंट एसेसरी ऑर्गन है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का, और ये न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है न्यूबॉर्न बेबी को। तो ये कुछ आपके स्पेसिफिक आपके जो मेन आपके जो पॉइंट्स है वो जो आपको मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं, ये कुछ आपके स्टार्टिंग का आपको डेफिनेशन लिखनी होती है जब आप आंसर स्टार्ट करो। दूसरी बात है आपको ये जो ब्रेस्ट है हम यहाँ पे चार स्टेप्स में पढ़ रहे होंगे, फोर आपके यहाँ पे बेसिक पॉइंट्स हैं जो कि स्टार्ट लेंगे। इसके बाद आपके कुछ और भी हम यहाँ पे पॉइंट्स हैं वो भी आगे डिस्कस करेंगे। सबसे पहला सिचुएशन है, सेकंड आपका एक्सटेंट क्या है ब्रेस्ट का, थर्ड आपके डीप रिलेशंस क्या है, और फिर आपका स्ट्रक्चर ऑफ ब्रेस्ट है। तो हमेशा किसी भी टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले आपको क्या कोशिश करनी है, ये जो आपके आपके जो जितने भी की पॉइंटर्स हैं ये आपको हमेशा पता होना चाहिए। थोड़ी आप बैकग्राउंड नॉइज अगर आ रही हो कि बारिश हो रही है बाहर, उसके लिए गाइस सॉरी, डेफिनेटली अब आगे आने वाले लेक्चर्स में ये चीज़ इंप्रूव कर ली जाएगी। बट ये जो आपको मैंने बताया पॉइंट्स वन टू थ्री फोर बहुत अच्छे से प्यार से आपको दिख रहे होंगे, ये आपको अच्छे से स्टार्टिंग में याद कर लेने हैं, ठीक है। और मैंने आपको नोट्स भी मैंने इसी तरीके से बनाए गए हैं, ठीक है। सबसे पहले अगर बात करें सिचुएशन की, तो भाई आपको पता होना चाहिए सिचुएशन कहाँ है, ब्रेस्ट आपको कहाँ आपका बेसिकली उसकी लोकेशन है। Lies on the superficial fascia of the pectoral region. आपको सुपरफिशियल फेशिया एंड डीप फेशिया मैंने जनरल एनाटॉमी में पढ़ाया था, जिन्होंने नहीं देखा प्लीज जाके लेक्चर्स देखें, आपके पढ़े हुए हैं ऑलरेडी, प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में चले जाएं। तो यहाँ पे जो ब्रेस्ट है वो सुपरफिशियल फेशिया किसका, पेक्टोरल रीजन का है ना, मैंने बोला ना most important structure pectoral region का, तो उसके सुपरफिशियल फेशिया में यहाँ पे ये लाई करता है हमारा ब्रेस्ट। अब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं ये किन चार पार्ट्स में यहाँ पे डिवाइडेड होता है, फोर क्वाड्रेंट जिसे मैं बोल सकता हूँ, फोर क्वाड्रेंट्स में आपका ब्रेस्ट डिवाइडेड होता है। एक होता है upper medial, upper lateral, lower medial और लोअर लेटरल। अब मीडियल एंड लेटरल का मतलब भी आप लोगों को मैंने जनरल एनाटॉमी में पढ़ाया था, तो ये इसका मतलब मैं आपको क्या आपको समझ में आ रहा है कि बेसिक फंडामेंटल्स आपके जनरल एनाटॉमी से क्लियर हो रहे हैं, जो कि मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। अब ये आपको ये देखो, ये वाली चीज आपको भी एक्सप्लेन करूंगा, रुको उससे पहले आपको दिखा दूं भाई कैसे क्वाड्रेंट्स डिवाइडेड है। ये देखो बहुत प्यारा सा मैंने आप लोग के लिए डायग्राम यहाँ पे बनाया आपने खुद अपने हाथों से, तो आप देख सकते हो ये आपका ब्रेस्ट है एंड यहाँ पे ये फोर क्वाड्रेंट्स में डिवाइडेड है, एक दो तीन चार, ठीक है, जिसमें आपका upper lateral, upper medial, lower lateral और लोअर मीडियल आपका यहाँ पे हो गया, ठीक है। तो ये आपके फोर पार्ट्स हैं जिसमें आपको फोर क्वाड्रेंट्स बोल सकते हैं, जिसमें आपका ब्रेस्ट डिवाइडेड है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात अगर मैं अपर लेटरल क्वाड्रेंट की बात करूं, ठीक है, तो यहाँ पे आपको एक स्मॉल एक्सटेंशन देखने को मिलता है जिसको मैं बोलता हूं एक्सिलरी टेल ऑफ स्पेंस। देखो ये रहा मेरा अपर लेटरल क्वाड्रेंट, इसमें आपको एक छोटा सा एक्सटेंशन देखने को मिलता है और इस एक्सटेंशन का नाम क्या है, वो है एक्सिलरी टेल ऑफ स्पेंस, ठीक है। और यहाँ पे फोरामेन ऑफ लैंगर के बारे में क्या चीज लिखी हुई है कि यहाँ पर आपका जो आपका एक्सिलरी टेल ऑफ स्पेंस है ये पास करता है through an opening in the deep fascia. ये एक ओपनिंग है डीप फेशिया में जो कि लाई करती है किसमें, एक्सिला में, और एक्सिला आपका नेक्स्ट टॉपिक है, आपका अगला मतलब अगला लेक्चर आपके एक्सिला पे होने वाला है, ठीक है। तो ये जो आपका जो एक्सिलरी टेल ऑफ स्पेंस है, स्मॉल एक्सटेंशन, ये पास करती है through an opening in the deep fascia, उसको मैं बोलता हूँ फोरामेन ऑफ लैंगर, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। जो ओपनिंग हम बोल रहे हैं इसका हमने नाम दिया है फोरामेन ऑफ लैंगर का, ठीक है। ये आप बात समझ गए, चार क्वाड्रेंट में डिवाइडेड है, axillary tail of Spence and foramen of Langer. Second आपका जो की पॉइंट था वो था एक्सटेंट, आपका ब्रेस्ट किस एक्सटेंट पे आपका यहाँ पे प्रेजेंट है। तो हम दो एक्सटेंट डिस्कस कर रहे होंगे, एक वर्टिकली कर रहे होंगे, एक हॉरिजॉन्टली कर रहे होंगे। वर्टिकली बात करूं तो डेफिनेटली रिब्स के बेसिस पे हम कर रहे होंगे, डेफिनेटली आपको रिब्स देखने को मिल रही होती है, तो कौन कौन सी रिब्स, सेकंड से सिक्स्थ रिब, तो ये आपको याद करने पड़ेगा, सेकंड से सिक्स्थ रिब के बीच में आपका यहाँ पे ब्रेस्ट आपका लाई करता है वर्टिकली। जबकि अगर मैं बात करूं हॉरिजॉन्टली तो आपका लेटरल बॉर्डर ऑफ स्टर्नम से लेकर मिड एक्सिलरी लाइन तक ये आपका एक्सटेंट है हॉरिजॉन्टली। तो देखो मान लो अगर आपका ये आपका स्टर्नम है, ठीक है, तो ये स्टर्नम का जो ये वाला पार्ट है ये आपका लेटरल बॉर्डर हुआ, ठीक है। तो लेटरल बॉर्डर ऑफ स्टर्नम से लेकर आपका मिड एक्सिलरी लाइन तक आपका इसका एक्सटेंड होता है हॉरिजॉन्टली। मिड एक्सिलरी लाइन क्या होती है भाई? जो मिड एक्सिलरी लाइन होती है आपकी ओरिजिनेट होती है एक्सिला फिर आर्म पेट से लेकर और डाउनवर्ड मूव करती है और ये आपका डिवाइड करती है बॉडी को एंटीरियर एंड पोस्टीरियर हाफ्स में। तो ये आपकी लाइन होती है। तो आपका ये हो गया ब्रेस्ट का एक्सटेंड। अब थर्ड पॉइंट की बात करें तो डीप रिलेशंस, भाई अब आपके डीप रिलेशंस क्या, ब्रेस्ट के डीप रिलेशंस क्या होंगे? डेफिनेटली आपको यहाँ पे आपको पता होगा डीप की बात हो रही है तो यहाँ पे लाई करता है इन द डीप फेशिया, जिसका दूसरा नाम है पेक्टोरल फेशिया। तो आपको यहाँ पे काफी लोग कंफ्यूज कर सकते हो। डीप रिलेशन में आपको क्या लिखना है कि लाई करता है डीप फेशिया में और इसको मैं बोलता हूँ पेक्टोरल फेशिया। अब इसके भी डीप, अब और इसके डीप में जाऊंगा तो क्या देखने को मिलेगा? इसके डीप आपको मिलेंगी तीन मसल्स। अभी तीन मसल्स कौन सी है? पेक्टोरलिस मेजर, सेरेटस एंटीरियर और external oblique muscle of the abdomen. तो अगर आप इस डायग्राम में देख सकते हो तो ये आपकी पेक्टोरलिस आपको मेजर मसल देखने को मिल रही है, ये आपको सेरेटस एंटीरियर देखने को मिल रही है और ये आपको एक्सटर्नल ऑब्लिक मसल देखने को मिल रही है। तो ये मैंने आपको पूरा ब्रेस्ट आपको थ्री डी एनाटॉमी में दिखा दिया। देख सकते हो इसके डीप रिलेशन, इसके डीप रिलेशन में आपको तीन मसल देखने को मिलती है, पेक्टोरलिस मेजर हो गई, पीछे सेरेटस एंटीरियर हो गई और ये आपकी एक्सटर्नल ऑब्लिक मसल हो गई। तो जस्ट आपको दिखाने के लिए तो देखो आपको रिब्स भी यहाँ पे, ठीक है, ये देखो ये आपकी रिब हो गई, ठीक है। तो ये आपके कुछ डीप रिलेशन हो गए ब्रेस्ट के। आई होप कि तुम्हें थ्री डी एनाटॉमी से समझ में आ गया होगा मसल्स वाला पार्ट, ठीक है। अब ये जो ब्रेस्ट होता है ये सेपरेटेड होता है फ्रॉम द पेक्टोरल फेशिया। हमने डीप फेशिया की बात करी ना, पर ये जो ब्रेस्ट होता है ये डीप फेशिया से सेपरेटेड होता है by loose areolar tissue. Loose areolar tissue यहाँ पे बीच में प्रेजेंट होता है और इसको मैं बोलता हूँ स्पेस को रेट्रो मेमोरी स्पेस। ये याद रखना, इस रेट्रो मेमोरी स्पेस की वजह से जो आपको जो ब्रेस्ट होता है वो मूवेबल इन नेचर होता है। तो ये एक एक्स्ट्रा आपको फीचर जो कि आपको याद रखना है, ठीक है। पेक्टोरल फेशिया से ये सेपरेटेड होता है बाय लूज एरियोलर टिश्यू और इस स्पेस को क्या नाम दूंगा, रेट्रो मेमोरी स्पेस, ठीक है। समझ गए वाली बात। इसी की वजह से आपको जो नॉर्मल ब्रेस्ट होता है पेक्टोरलिस मेजर की मसल के ऊपर यहाँ पे फ्रीली मूवेबल हो जाता है। Fourth point very very important, structure of breast के बारे में हमेशा जब भी लॉन्ग क्वेश्चन आए तो अगर आप इन की पॉइंटर्स का यूज करते करते अपना आंसर लिखोगे डेफिनेटली बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। अब स्ट्रक्चर ऑफ ब्रेस्ट में आपको तीन चीजें याद रखनी है, इसे एसएसपी से याद रख सकते हो, एसएसपी से फिर एसपीएस से याद रख सकते हो, मतलब स्किन, पेरेन्काइमा और स्ट्रोमा। इसको एसपीएस से याद रखना, पहले स्किन फिर पेरेन्काइमा फिर स्ट्रोमा। अब स्किन के अंदर आपको दो चीजें हमेशा याद रखनी है। स्किन, जब भी आप स्किन लिखोगे तो स्किन के अंदर आपको दो चीजें देखने को मिलती है, एक निपल देखने को मिलती है, एक आपको एरोला देखने को मिलता है। अब इसके बारे में फटाफट से बात करते हैं। अब जो निपल होती है वो कोनिकल प्रोजेक्शन आपको देखने को मिल रही होती है और सेंटर ऑफ द ब्रेस्ट मतलब इसकी लोकेशन क्या है, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस, ये आप इसकी लोकेशन है जो कि यहाँ पे प्रेजेंस होता है आपका निपल का। और इसके अंदर आपको क्या देखने को मिलता है, 15 टू 20 लैक्टिफेरस डक्ट्स। लैक्टिफेरस डक्ट्स वगैरह आपने मेमोरी ग्लैंड्स वगैरह आपने पहले ट्वेल्थ इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा होगा। तो यहाँ पे आपको 15 से 20 लैक्टिफेरस डक्ट्स देखने को मिलती है। जबकि अगर मैं बात करूं एरियोला की, स्किन है जो सराउंड करती है बेस ऑफ द निपल को, उसको मैं बोलता हूं areola. Very very important point है। और जो ये रीजन होता है ये रिच होता है किसमें, rich in the sebaceous glands. ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट यहाँ पे बात है कि अब यहाँ पे बात करूं जो सेबेशियस ग्लैंड्स होती हैं ये आपकी एनलार्ज हो जाती हैं प्रेगनेंसी के दौरान, मतलब it's it is enlarge during pregnancy, और यहाँ पे फॉर्मेशन हो जाता है ट्यूबरकल्स ऑफ मॉन्टगोमेरी का। ये मैंने कुछ आपको ऐसी ऐसी बातें बताई जो कि बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही ऐसी इंपॉर्टेंट जो कि लिखनी लिखनी है ब्रेस्ट के अंदर।
बाकी देखो जब भी स्किन है आपको पूरा तो याद रहना नहीं है, तो अब हमेशा याद रखना निपल है, निपल के अंदर क्या लिखोगे भाई, आपका सेंटर मोस्ट रीजन है आपका फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में डेफिनेटली प्रेजेंट हो रहा है, पंद्रह से बीस लैक्टिफेरस डक्ट्स होती हैं और ये आपका बेसिकली यहाँ पे सर्कुलर एंड लॉन्गिट्यूडनल मसल्स भी प्रेजेंट होती है जो कि निपल को आपका यहाँ पे स्टेप और फ्लैटन करती है। ये आपके कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स हैं। और बाकी एरोला के बारे, बारे में बात करूँ तो स्किन जो सराउंडिंग है निपल को उसको बोलता हूँ एरोला। इसके अंदर आपको बहुत सारी सेबेशियस ग्लैंड देखने को मिल रही होती है और ये जो सेबेशियस ग्लैंड है ये हमेशा एनलार्ज हो जाती है, मतलब कुछ कुछ केसेस में कब, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। इसको मैं क्या बोलता हूँ, ट्यूबरकल्स ऑफ मॉन्टगोमेरी, ठीक है। अब जो ऑयली सिक्रीशंस होते हैं इन ग्लैंड्स के, ये ल्यूब्रिकेट करते हैं निपल एंड एरोला को और क्या प्रिवेंट करते हैं, क्रैकिंग ड्यूरिंग लैक्टेशन। लैक्टेशन के दौरान जो क्रैकिंग होती है उसको यहाँ पे प्रिवेंशन हो रहा होता है इन सेबेशियस ग्लैंड्स की हेल्प से, जो कि ऑयल सिक्रीशन की हेल्प से हो रहा होता है, ठीक है। अब ये जो स्किन होती है एरोला की एंड निपल की, यहाँ पे आपको ना तो कोई हेयर देखने को मिलेगा और ना कोई आपको फैट देखने को मिलेगा उसके आसपास। ये भी एक एक्स्ट्रा पॉइंट है जो कि काफी बच्चे भूल जाते हैं। अगर आप इसको लिखोगे डेफिनेटली आपको बहुत अच्छा स्कोर, आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। तो ये पार्ट आपको लिखना है स्किन के अंदर। अब बात करूं पेरेन्काइमा के अंदर, तो पेरेन्काइमा के अंदर आपको मेमोरी ग्लैंड के बारे में लिखना है। कंपाउंड ट्यूबुलो एल्वियोलर ग्लैंड होती है, आप सबको पता है। और उसके अंदर आपको यहाँ पे ये पूरा लिखना है कि कैसे कैसे आपके यहाँ पे फॉर्मेशन। सबसे पहले आपको पंद्रह से बीस लोब्स देखने को मिलते हैं, उसके बाद ये क्लस्टर ऑफ एल्वियोलाई देखने को मिलता है, फिर आपको लैक्टिफेरस डक्ट्स देखने को मिलती है, उसके बाद आपको वहाँ पे बाहर निपल देखने को मिलता है। तो ये पूरा एक सीक्वेंस है जो कि मैंने शॉर्ट में आपको लिख दिया है, तो डेफिनेटली आप इसको यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। बाकी डेफिनेटली ये आपने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा हो तो कोई बड़ी बात यहाँ पे है नहीं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि नियर इट्स टर्मिनेशन, टर्मिनेशन पर ईच डक्ट जो होती है वो यहाँ पे डायलिटेशन कर रही होती है और उसको मैं बोलता हूँ लैक्टिफेरस साइनस। तो ये एक एक्स्ट्रा पॉइंट है जो कि आपको यहाँ पे याद करना है। बाकी ऊपर वाला तो अपना इलेवन ट्वेल्थ में भी पढ़ा हुआ है, ठीक है भाई। ये देखो सेम यहाँ पे बीडीसी में डायग्राम में यही दे रखा है, लैक्टिफेरस आपका साइनस हो गया, जो मैंने टर्मिनेशन बताया, आपका निपल हो गया, लैक्टिफेरस डक्ट हो गया, पंद्रह से बीस लोब्स हो गए, ये पूरा मैंने आपको सेगमेंट आपको बता दिया है। ये देखो रेट्रोमेमरी स्पेस भी था जो कि आपको मैंने ऑलरेडी बता चुका हूँ। देखो पेक्टोरल फेशिया, डीप फेशिया, ठीक है, ये सब आपके बस ये डायग्राम आपको वहाँ बनाने की जरूरत नहीं है। जो आपको डायग्राम बताऊंगा जो बनाने है आपको पेपर में वो आपको मैं क्वेश्चन अभी आपके मैंने बनाया हुआ वो देख लेना आप, ठीक है। तीसरी चीज है स्ट्रोमा। स्ट्रोमा क्या होता है? अब कुछ सपोर्ट चीज वाली तो होनी चाहिए, तो supporting framework of the gland, इसको मैं बोलता हूँ स्ट्रोमा। तो जब भी स्ट्रोमा के बारे में लिखने आए तो क्या लिखोगे, it is supporting framework of the gland, ठीक है, सपोर्टिंग फ्रेमवर्क है। तो यहाँ पे आपको दो टाइप का स्ट्रोमा देखने को मिलेगा, एक फाइब्रस एक फैटी, दोनों एफ से, एक फाइब्रस होगा एक फैटी होगा। अब जो फाइब्रस स्ट्रोमा है ये सेप्टा का फॉर्मेशन कर रहा होता है, और यहाँ पे जो ये आपका जो फाइब्रस स्ट्रोमा जो आपका सेप्टा फॉर्मेशन कर रहा होता है, यहाँ पे हम इसको कहते हैं सस्पेंसरी लिगामेंट्स ऑफ कूपर। तो ब्रेस्ट से दो चीज काफी लोग कंफ्यूज होते हैं, सस्पेंसरी लिगामेंट ऑफ कूपर और एक ट्यूबरकल्स ऑफ मॉन्टगोमेरी। तो याद रखना यहाँ पे जो सेबेशियस ग्लैंड जो होती है लार्ज होती है प्रेगनेंसी में, इसको मैं बोलता हूँ यहाँ पे ट्यूबरकल्स ऑफ मॉन्टगोमेरी का फॉर्मेशन हो रहा होता है, जबकि फाइब्रस स्ट्रोमा जो यहाँ पे सेप्टा का फॉर्मेशन कर रहा होता है उसको बोलता हूँ सस्पेंसरी लिगामेंट ऑफ कूपर। तो ये आपको दो चीज याद रखनी, कमेंट बॉक्स में बताना याद हुई नहीं हुई, ठीक है। अब बात करता हूँ फैटी स्ट्रोमा। अब फैटी स्ट्रोमा क्या होता है, जो बल्क, जो मेन है, जो main bulk of the gland है उसको मैं बोलता हूँ फैटी। फैट से समझ में आ रहा है, फैट होगा तो बल्क होगा, तो मेन बल्क ऑफ द जो ग्लैंड होगा वो यहाँ पे फॉर्मेशन फैटी स्ट्रोमा की वजह से हो रहा होता है। तो ये तीन चीजें आपको क्या समझ में आई नहीं आई बताओ, स्ट्रक्चर ऑफ ब्रेस्ट में स्किन, पेरेन्काइमा और स्ट्रोमा बताओ। ये बहुत बेसिक की पॉइंट्स है जो कि अगर आप अपने आंसर में लिखोगे डेफिनेटली बहुत अच्छा स्कोर आएगा आपका, मैं सच बता रहा हूँ। तो ये मेन पॉइंट लिखने ही लिखने, और ये नोट्स जब भी आपके बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है और ये नोट्स आपको मिल जाएंगे आपका जैसे ही हमारा ऐप लॉन्च हो जाएगा, अगर अब तक हो गया हो तो आप डिस्क्रिप्शन में चेकआउट करो, मजे उठाओ। फर्स्ट 200 लोगों के लिए तो बहुत अच्छा डिस्काउंट होने वाला है, तो प्लीज जाके आप इन नोट्स को डेफिनेटली चेकआउट करना, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात भैया, ये ब्लड सप्लाई, आ हा हा, इससे डेफिनेटली डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है। लॉन्ग क्वेश्चन में अगर आता है तो डेफिनेटली इसके एक अलग सेक्शन होता है ब्लड सप्लाई का। तो ब्लड सप्लाई में आप ये मैंने बहुत प्यार से आपके लिए डायग्राम बनाया, देखो अपने हाथों से खुद से, तो प्लीज आप हेल्प करो, लाइक करो, सब्सक्राइब मारो, ठीक है। तो ये आपका ब्रेस्ट आपको देखने को मिल रहा है, सबसे बड़ी बात, कोई दिक्कत नहीं। सबसे पहले अगर यहाँ पर बात करूं तो ये क्या है, ये है आपकी perforating branches of internal thoracic artery. तो यहाँ पे आपको सप्लाई कर रही है इस वाले रीजन को ब्रेस्ट के, है ना, ये आपको इस वाले रीजन को आपको सप्लाई कर रही है ब्रेस्ट के। भाई इंटरनल थोरेसिक जो आर्टरी है ब्रांच है सबक्लेवियन आर्टरी की। अब ये आप आगे आने वाले सेशन में पढ़ोगे, डेफिनेटली ब्लड सप्लाई के ऊपर मैं बता दूंगा आपको कि कैसे कैसी कौन कौन सी आर्टरीज होती है। बट अभी फिलहाल के लिए अगर आप इसको अभी से याद करना स्टार्ट कर दो, ओके, ठीक है। इंटरनल थोरेसिक आर्टरी किसकी ब्रांच है, सबक्लेवियन आर्टरी की, ठीक है। अब ये आपकी एक्सिलरी आर्टरी है, ठीक है। अब इसके अंदर से आपकी तीन ब्रांचेज निकलनी है, एक तो आपकी होगी सुपीरियर थोरेसिक आर्टरी जो कि ये आपकी ये हो गई, जो कि यहाँ पे आप सप्लाई कर रही है ब्रेस्ट को, ठीक है। एक हो गई आपकी एक्रोमियोथोरेसिक आर्टरी जो कि आपकी ये हो गई, और आपकी तीसरी हो गई लेटरल थोरेसिक आर्टरी जो कि आपकी ये हो गई। देखो थोरेक्स से आपकी तीन आर्टरी हो गई, superior thoracic artery, acromiothoracic artery, फिर लेटरल थोरेसिक आर्टरी। तो ये आपके इन इन रीजन्स को यहाँ पे सप्लाई कर रही है ब्रेस्ट के, ठीक है। आप सबसे नीचे आपके यहाँ पे ये तीन दिख रही है, ये आपकी है branches from posterior intercostal arteries. तो ये आपको एक्स्ट्रा पॉइंट लिखना है जो कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये पूरा आपका ब्लड सप्लाई में आर्टीरियल सप्लाई है। सबसे पहले आपका आर्टीरियल सप्लाई आपको हमेशा डायग्राम बनाना होता है, बाकी मैंने आपको यहाँ पे वेन्स के बारे में बताया कि वेन्स आपको कैसे सप्लाई कर रही हैं। पर सबसे इंपॉर्टेंट, जब भी आपका ब्रेस्ट का ब्लड सप्लाई आए तो प्लीज गाइस ये डायग्राम प्लीज अपने मन में बसा लो, रट लो इसे अच्छे से। सबसे पहले एक्सिलरी आर्टरी की आपको तीन ब्रांचेस निकालनी है, आपके यहाँ पे superior thoracic, acromiothoracic, lateral thoracic हो गई, फिर आपके यहाँ पे पोस्टीरियर इंटरकॉस्टल आर्टरीज हो गई, लास्ट में आपकी जो परफोरेटिंग ब्रांचेस है इंटर थोरेसिक, इंटरनल थोरेसिक आर्टरी की जो सबक्लेवियन आर्टरी की ब्रांच है। तो ये आपको पूरा ब्लड सप्लाई है आपका यहाँ पे बात मतलब आर्टरी सप्लाई हो गया आपका ब्रेस्ट का। अगर मैं वेन्स की बात करूं तो दो टाइप की वेन्स देखने को मिलेंगी, कौन सी, एक सुपरफिशियल, एक डीप। अब जब आपकी सुपरफिशियल वेन्स जो होती है ये आपकी ड्रेन किसमें करती है, इंटरनल थोरेसिक वेन में। जैसे हमने यहाँ पढ़े थे ना इंटरनल थोरेसिक आर्टरी, तो जो आपकी सुपरफिशियल वेन्स होती है इंटरनल थोरेसिक वेन में आपकी जाके ड्रेन करती है और फिर आपकी सुपरफिशियल वेन्स में आपकी ड्रेन कर रही होती है in the lower part of the neck के अंदर। तो ये आपकी कुछ आपको अभी आपको नाम याद करने पड़ेंगे, देखो इंटरनल थोरेसिक, सुपीरियर थोरेसिक, ये सब आपको अभी से आपको नाम याद करो जब भी आपको आगे तक होंगे, ठीक है। अब जो आपकी डीप वेन्स होती है, सुपरफिशियल की बात हो गई, ये किसमें ड्रेन करती है, into the axillary and the posterior intercostal veins. जैसे हमने पोस्टीरियर इंटरकॉस्टल आर्टरीज पढ़ी थी ना, तो यहाँ पे पोस्टीरियर इंटरकॉस्टल वेन हो गया। तो जबकि डीप वेन्स होती है वो आपकी पोस्टीरियर इंटरकॉस्टल वेन में करेंगी और एक्सिलरी वेन में करेंगी। जबकि अगर बात करूं सुपरफिशियल की तो वो आपकी जहाँ पे इंटरनल थोरेसिक आर्टरी था तो वो किसमें करेंगी, इंटरनल थोरेसिक आपकी वेन में करेंगी और फिर आपकी सुपरफिशियल वेन में कर रही होंगी और the lower part of the neck में। तो ये कुछ आपकी सुपरफिशियल वेन से रिलेटेड है। पर मेन जो आपका डायग्राम आता है ना, कभी कभी arterial supply of the breast directly आ जाता है, तो कुछ नहीं करना। कैसे आंसर लिखोगे, पहले डायग्राम सबसे पहले आया सबसे पहले डायग्राम बना दिया, सारी लेबलिंग बहुत प्यार से कर दी, उसके बाद बस यही पॉइंटर लिख देने हैं कि ओके सबसे पहले आपको लिख देना है कौन कौन सी सप्लाई है। सबसे पहले एक्सिलरी आर्टरी हो गई, फिर आपकी ये तीनों आप ब्रांच लिख दोगे, ये तीनों की इसकी ब्रांचेज हैं, फिर आप लिख दोगे इंटरनल थोरेसिक आर्टरी किसकी ब्रांच है, सबक्लेवियन आर्टरी की, फिर आप लिख दोगे पोस्टीरियर इंटरकॉस्टल ब्रांचेज हो गई, आपकी आर्टरीज हो गई है ना, branches from posterior intercostal artery. तो बस ये लिख दो और आपका बहुत प्यार से नंबर मिलेगा। सबसे पहले याद रखना एनाटॉमी हमेशा डायग्राम से होता है, तो जैसे तुमने डायग्राम बनाया तुम्हारे 50 60 70% नंबर तो वहीं हो गए, है ना। मैं तो ये कहता हूँ कि तुम डायग्राम बना के छोड़ के आ जाओगे, लेबलिंग करके आ जाओगे, टीचर तुम्हें फुल भी दे सकता है, मतलब आधे काट लेगा, प्रॉफ के हिसाब से बता रहा हूँ, बट यहाँ पे तुम्हें बहुत अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है भाई। अब ब्लड सप्लाई हो गई तो नर्व सप्लाई की बात करते हैं। तो ये आपको डेफिनेटली आपको चीज़ याद करनी कि भाई जो नर्व सप्लाई होती है उसमें सब, जो आपकी सप्लाई होती है किससे, anterior and lateral cutaneous branches of 4 to 6 intercostal nerve. याद रखना 4 टू 6, हमने फोर, फोर इंटरकॉस्टल स्पेस पढ़ा था ना जो निपल की यहाँ पे लोकेशन थी, तो याद रखना ये जो आपकी होती है यहाँ पे 4 टू 6 इंटरकॉस्टल नर्व से यहाँ पे बेसिकली ब्रांचेस है उसकी सप्लाई हो रही होती है, ठीक है। दूसरी बात, जो ये नर्व्स होती हैं ये सेंसरी फाइबर्स कन्वे करती हैं टू द स्किन, और अगर बात करूं ऑटोनोमिक फाइबर्स की तो यहाँ पे smooth muscles and to the blood vessels को यहाँ पे सप्लाई कर रही होती है। तो ये कुछ बेसिक बेसिक बातें करी गई हैं। ये जो नर्व्स होती है सिक्रीशन ऑफ मिल्क को यहाँ पे कंट्रोल नहीं कर रही होती, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है। और ये जो सिक्रीशन होता है अगर नर्व्स कंट्रोल नहीं करती है किससे कंट्रोल होता है, बाय द हार्मोन प्रोलैक्टिन। तो प्रोलैक्टिन हार्मोन के बारे में आपने ऑलरेडी पढ़ा होगा, केमिकल कोऑर्डिनेशन पढ़ा होगा शायद ट्वेल्थ वगैरह में, है ना। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बातें हैं कुछ आपको जो बताई गई फिजियो में पढ़ोगे, ठीक है। तो ये नर्व सप्लाई के बारे में था जो डेफिनेटली आप एक ही चार पॉइंट भी लिखते हो तो बहुत अच्छा स्कोर आएगा आपका। अब लिम्फेटिक ड्रेनेज वेरी वेरी, जैसे लिम्फेटिक ड्रेनेज आए सबसे पहले ये डायग्राम जो मैंने बताया ये बहुत प्यार से आपके लिए बनाया गया, मैंने अपने खुद हाथों से बनाया। तो ये जो डायग्राम है तुम्हें 101% करना है। जैसे तुमने डायग्राम बनाया तुम ये सारी नोड्स, ठीक है, ये सारी जितने भी नोड्स हैं तुम्हें बिल्कुल सेम ऐसी बनानी है। तुम्हें इसमें इससे क्या पता लगा कि जितनी कौन कौन सी नोड्स है, सब सुप्रा क्लेविकुलर हो गई, एपिकल हो गई, सबसे इंपॉर्टेंट एक्सिलरी लिम्फ नोड्स होती है एक्सिलरी, इसके एक्सिलरी के बहुत सारे पार्ट्स हैं, देखो सेंट्रल हो गई ये रही आपकी, है ना, फिर आपकी लेटरल हो गई ये रही आपकी, फिर आपकी पोस्टीरियर हो गई, पोस्टीरियर ये रही आपकी, फिर आपकी यहाँ पे ये हो गई एंटीरियर। तो एंटीरियर हो गई आपकी, पोस्टीरियर हो गई, लेटरल हो गई और सेंट्रल हो गई। तो ये तो आपकी एक्सिलरी लिम्फ नोड भी हो गई। इसके अलावा कौन सी हुई, एक आपकी एपिकल हो गई, है ना, एक आपकी सुप्रा क्लेविकुलर हो गई, क्लेविकल से ऊपर सुप्रा क्लेविकुलर, ये आपकी क्लेविकल हो गई, इससे ऊपर आपकी सुप्रा क्लेविकुलर हो गई, ठीक है, और ये आपकी इंटरनल मेमोरी लिम्फ नोड्स हो गई, ठीक है। ये आपके कुछ बेसिक बेसिक आपने लिम्फ नोड्स से आपके नाम बता दिए, जो कि आपको डेफिनेटली जैसे लिम्फ नोड का लिम्फेटिक ड्रेनेज आए सबसे पहले डायग्राम बना के आना है और ये नोड्स का आपको नाम लिख देना है जो कि यहाँ पे प्रेजेंट होती है, ठीक है। अब लिम्फ नोड के बारे में थोड़ा और बताने से पहले आपको मैं लिम्फेटिक वेसल्स के बारे में बताना चाहता हूँ। देखो lymphatic vessels again superficial and deep, superficial and deep. अब जो सुपरफिशियल जो लिम्फेटिक्स होती है वो ड्रेन करती है किसको, the skin over the breast, पूरे यहाँ पे स्किन को करेगी ओवर द ब्रेस्ट, एक्सेप्ट कौन सी हमने दो चीज पढ़ी है, निपल एंड एरोला, इन दोनों को छोड़ के सुपरफिशियल लिम्फेटिक्स ड्रेन करेंगी। अगर मैं बात करूं डीप लिम्फेटिक्स की तो यहाँ पे ये पैरेन्काइमा को ड्रेन करेंगी ऑफ द ब्रेस्ट. पैरेन्काइमा पढ़ा था ना स्ट्रक्चर ऑफ ब्रेस्ट में, तीन चीजें पढ़ी थी, स्किन, पैरेन्काइमा एंड स्ट्रोमा। तो ऊपर वाली जो है सुपरफिशियल लिम्फेटिक्स इसको किसको, किसको ड्रेन कर रही है यहाँ पे, स्किन को, एक्सेप्ट निपल एंड एरोला। जबकि अगर डीप लिम्फेटिक्स की बात करूं तो ये पैरेन्काइमा को कर रही है और ये निपल एंड एरोला को भी ड्रेन करती है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। तो ये आपको कुछ अभी एक्सेप्शन जो था ना निपल एंड एरोला का सुपरफिशियल लिम्फेटिक्स याद रखना, काफी लोग भूल जाते हैं। अब मैं बात करता हूँ, हमने ये नोट्स के बारे में बात ही करी ना, उसको थोड़ा थोड़ा पढ़ लेते हैं कि 75% ऑफ द लिम्फ जो है फ्रॉम द ब्रेस्ट वो यहाँ पे drains into the axillary nodes. मैंने बताया कितने सारे, कितने सारे सेंट्रल, लेटरल, पोस्टीरियर, एंटीरियर, तो भाई इतने सारे, तो भाई इनका काम भी बहुत ज्यादा होगा। तो 75% जो होता है ना लिम्फ ब्रेस्ट का वो इन्हीं में ड्रेन करता है एक्सिलरी लिम्फ नोड्स में। जबकि अगर 20% बात करूँ तो वो इंटरनल मेमोरी में जाता है। देखो एक्सिलरी के बाद आपका इंटरनल मेमोरी आती है और उसके बाद आपका कौन सा आता है, आपका 5% अगर बात करूँ तो वो आपका आता है पोस्टीरियर इंटरकॉस्टल नोड्स में। अगर यहाँ पे बात करूँ एक्सिलरी नोड्स के अंदर भी मैंने पता है कि एक्सिलरी नोड्स बहुत तरीके की हमने देखा, सेंट्रल, एंटीरियर, पोस्टीरियर, है ना, लेटरल। तो यहाँ पे जो लिम्फेटिक्स होती है and mostly into the anterior group, एंटीरियर वाला जो है ना, ये एंटीरियर बहुत ज़्यादा है ना, इस यहाँ पे बहुत ज़्यादा इसमें आपका ड्रेन हो रहा होता है। जबकि बात करूँ अगर मैं पार्शियली तो वो आपका यहाँ पे पोस्टीरियर एंड एपिकल ग्रुप्स में हो रहा होता है, पोस्टीरियर और एपिकल पार्ट में, मेन आपका एंटीरियर में हो रहा होता है, एंटीरियर एक्सिलरी लिम्फ नोड्स, ठीक है। अब इंटरनल मेमोरी की बात करूँ, साइड में था वो not only from the inner half the breast but from the outer half as well, inner and outer दोनों हाफ से यहाँ पे आपका लिम्फ यहाँ पे ड्रेन होता है, किसमें, इंटरनल मेमोरी में। तो जब भी तो आपके एक्सिलरी के बाद इंटरनल मेमोरी आ रही है, है ना। अब आपको एक प्लेक्सस ऑफ लिम्फ वेसल्स देखने को मिलता है deep to the areola, areola के डीप में, और इस प्लेक्सस का नाम क्या होता है, इस प्लेक्सस का नाम होता है सब एरोलर प्लेक्सस ऑफ सेपी। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट आपका अलग टर्म है, जैसे मैंने ट्यूबरकल्स ऑफ मॉन्टगोमेरी बताया, आपका सस्पेंसरी लिगामेंट ऑफ कूपर बताया, तो ये सब एरोलर प्लेक्सस ऑफ सेपी हो गए। तो ये आपको बस बेसिक बेसिक बात है। ये पॉइंट्स में जो पहले दो पॉइंट है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी ये दो जस्ट आप एक बार रीड मार सकते हो कि लिम्फेटिक जो होते हैं from the deep surface of the breast pass to the pectoralis major muscle, pectoralis major muscle से पास कर रहे हैं और फिर आपका क्रेवी पेक्टोरल फेशिया से पास करेंगे। क्रेवी पेक्टोरल फेशिया भी अगला मैं आपको अगले लेक्चर में डेफिनेटली कोशिश करूंगा पढ़ाऊँ, है ना। और फिर रीच करते हैं एपिकल नोड्स पे और फिर इंटरनल मेमोरी नोड्स में। जैसे ये बताया गया कि लिम्फेटिक जो होते हैं वो कैसे कैसे आपके आपके कैसे किस पे पहुंच रहे हैं, एपिकल और इंटरनल मेमोरी लिम्फ नोड्स में आपके कैसे कैसे पहुंच रहे हैं, बस वो एक पूरा बताया गया प्रोसेस, ठीक है। तो ये कुछ आपको कुछ बेसिक से लास्ट भी पॉइंट इसी वे में दे रखा है, पूरा प्रोसेस बताया गया कि in lower and inner quadrants of the breast कैसे आप वो कैसे कम्युनिकेट करते हैं sub diaphragmatic and sub peritoneal lymph plexus से। तो ये कुछ बेसिक, ये लास्ट वाला पॉइंट एक बार आप फिर भी छोड़ सकते हो, बट ये जो आपके ऊपर वाले पॉइंट्स है ना, ये वाला और ये आपके जो पॉइंट्स है, ये डेफिनेटली आप इसको यूज करना अपने आंसर लिखने में और डेफिनेटली बहुत आपका स्कोर अच्छा डेफिनेटली आने वाला है। अब जो लास्ट चीज है वो है क्लिनिकल एनाटमी। एंड हमेशा मैं कहता हूँ क्लिनिकल एनाटमी तुम्हें हर एक टॉपिक की डेफिनेटली रीड मारनी है और इसके बिना तुम्हारा आंसर में तुम्हारा देखा तुम्हारी क्लिनिकल एनाटमी नहीं होगी ना तो हमेशा तुम्हारा एक नंबर तो कटा ही मानो, तुरंत काट देगा टीचर, है ना। तो क्लिनिकल एनाटमी हेडिंग पहले ही दे देना, मतलब पहले तो नहीं लास्ट में क्वेश्चन के, तो तुम्हें चाहे तुम्हें आता हो ना आता कुछ ना कुछ तो लिख के आना ही आना। जो मुझे चार पॉइंट्स मेन लगे पूरे क्लिनिकल एनाटमी में तो वो बताएं, बट तुम्हें डेफिनेटली सारे तुम्हें पढ़ने हैं जो तुम्हें बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे। जो अपर एंड आउटर क्वाड्रेंट होता है हमारा ब्रेस्ट का, वो यहाँ पे फ्रीक्वेंट साइट ऑफ कार्सिनोमा होता है, मतलब कैंसर वहां होने के चांसेस बहुत ज्यादा ज्यादा है, मतलब एज कंपेयर टू बाकी क्वाड्रेंट्स। तो out upper and outer quadrant ये आप डेफिनेटली लिख के आना ऑफ द ब्रेस्ट, जो कि बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंट साइट ऑफ कार्सिनोमा है। सेकंड जो होता है कि obstruction of superficial lymph vessels की हमने बात करी थी ना, अगर वहां पे ऑब्स्ट्रक्शन हो जाए किससे, बाय कैंसर सेल्स, ये आपका प्रोड्यूस कर देता है ओडिमा ऑफ द स्किन, और इससे क्या होता है आपका किस तरीके का आपको अपीयरेंस देखने को मिलता है, that like that of the skin of an orange, है ना, ऑरेंज की स्किन की तरह आपको यहाँ पे अपीयरेंस देखने को मिलता है, इसको बोलता हूँ प्यूडी ऑरेंज अपीयरेंस। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये तो सबसे इंपॉर्टेंट आपकी क्लिनिकल है प्यूडी ऑरेंज अपीयरेंस। तो ये प्लीज आप लिख के आना अपने क्लिनिकल में, ठीक है। क्यों, obstruction of superficial lymph vessels होता है किससे, कैंसर सेल से, जब भी आपके यहाँ पे ऑरेंज कलर, ऑरेंज की मतलब स्किन का जैसे आपको यहाँ पे अपीयरेंस देखने को मिलता है प्यूडी ऑरेंज, ठीक है। तीसरा जो कैंसर सेल्स होते हैं ये आपका इन्फिल्ट्रेट कर देते हैं सस्पेंसरी लिगामेंट्स को। सस्पेंसरी लिगामेंट में आपको बताया था कभी कभी जो कैंसर सेल्स होते हैं ये इन्फिल्ट्रेट कर देंगे सस्पेंसरी लिगामेंट को, और इससे क्या होगा, जो आपका ब्रेस्ट होगा वो फिक्स हो जाएगा। जैसे ब्रेस्ट है वो मूवेबल है, है ना, तो मूवेबल है आपका, तो ये आपका फिक्स हो जाता है। क्यों, जब आपके कैंसर सेल्स किसमें घुस इन्फिल्ट्रेट कर देते हैं, सस्पेंसरी लिगामेंट्स में। तो ये एक और आपकी अगेन इंपॉर्टेंट बात, ठीक है। तो ये आपको तीनों चीजें कैंसर से रिलेटेड चीजें हुई। और फोर्थ भी पॉइंट आपका कैंसर सेल से डेफिनेटली रिलेटेड है कोकर बंक्स ओवरी, ये आपका आपको नहीं मिलेगा आपको शायद अपनी बुक में, ये बहुत इंपॉर्टेंट जो कि आपको काफी सारे एनाटॉमी पेपर्स में पूछ लेते हैं ये क्रुकेनबर्ग्स ओवरी क्या होता है। जस्ट एक लाइन में आपको डिस्क्राइब करना चाहूंगा, वैसे तो आप इसको पैथो में आप बहुत ज़्यादा अच्छे से मतलब एक टॉपिक है उसमें प्रॉपर, बट ये अगर फर्स्ट ईयर के हिसाब से कि आपके जो कैंसर सेल्स होते हैं ना वो ब्रेस्ट से ओवरी में आपके यहाँ पे उनका ट्रांसफर हो रहा होता है, तो ये जस्ट एक मैं लाइन बोलना चाहूंगा। बाकी इस पर डेफिनेटली आप कोशिश करो थोड़ा और रिसर्च करो, बाकी जो मुझे लगता है आप इसको लिखना चाहो तो लिख सकते हो, अगर आप इसको लिखोगे ना तो एक अच्छा टीचर पे इंप्रेशन आपका डेफिनेटली पड़ रहा होगा। बाकी प्यूडी ऑरेंज अपीयरेंस से भी आपका बहुत अच्छा काम चलने वाला है, और ये तीन अगर पॉइंट भी लिख दोगे तो बहुत अच्छा काम चलेगा, जबकि अगर ये लिख दोगे तो भाई मजा आ जाएगा टीचर को, ठीक है। तो बाकी भी आप क्लिनिकल डेफिनेटली पढ़ लेना, ठीक है। देखो ये आपका प्यूडी ऑरेंज, आपका अपीयरेंस बीडीसी की डायग्राम है, ठीक है। बाकी जितने भी आपके देखो रिट्रैक्शन ऑफ स्किन हो गया, तो ये जितने भी आपके और दे रखे क्लिनिकल डेफिनेटली आप इसे प्लीज पढ़ना, बहुत ज़्यादा आपके इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, मैं तो ये कहूँगा पढ़ लो डेफिनेटली। बाकी जो मेन है वो ये बहुत प्यार से चार मैंने आपके लिए परोस के रख दिया। आई होप कि आपको डेफिनेटली लेक्चर पसंद आया होगा, पसंद आया तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इसके जो नोट्स हैं आपको अवेलेबल हो जाएंगे हमारे MBBS World के ऐप पर, जो कि आईओएस एंड एंड्रॉइड दोनों के लिए अवेलेबल है, और हमारी वेबसाइट पर भी अवेलेबल हो जाएंगे, जो पूरा प्रोसेस डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। आई होप कि अब तक वो ऐप लॉन्च हो गया हो, अगर कोई बाद में देख रहा है, बाकी जो अभी देख रहे हैं उनको बस ये बता दूंगी वो चार पांच दिन रुक जाओ, तुम्हारे लिए प्यारे नोट्स तुम्हें प्रोवाइड कराए जाएंगे, तुम्हें मजा आने वाला है। एंड ऐसा जो क्वालिटी कंटेंट मुझे लगता है और कोई चैनल कराने वाला है और कभी करा पाएगा भाई, तब तक मैं बैठा हूं तो मुझे लगता है तुम्हें कोई दिक्कत होने वाली है MBBS 1st year के अंदर। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बहुत प्यारे प्यारे पॉडकास्ट आने वाले हैं, बहुत सच में बहुत अच्छे अच्छे आने वाले हैं। तो जिन्होंने नहीं देखा पॉडकास्ट वीएस टॉक्स का नाम का शो चल रहा है हमारा, तो डेफिनेटली जाके चेकआउट करें, प्लेलिस्ट में तो मिल जाएगा, बाकी एंड स्क्रीन लगाई दूंगा मैं। तुम बहुत प्यार दिखा रहे हो पॉडकास्ट में, तो और वैसे प्यार दिखाओ। बाकी जो लेक्चर्स कंटेंट है बहुत तेजी से तुम्हारी तरफ आ रहा है, तो सब्सक्राइब मारो, वीडियो को लाइक करो, टेलीग्राम ऑफिशियल चैनल को जाकर सब्सक्राइब करो, वहीं पे अपडेट्स आते हैं आपके रिलेटेड वीडियो से रिलेटेड। और मेरे इंस्टाग्राम को फटाफट फॉलो करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट वीडियो स्टे गुड बाय, बाय बाय, फोड़ते रहो।